दोस्तों, गूगल पर most like fruit in the world search करने पर बनाना यानी कि केले का नाम टॉप पे आता है। कुछ आंकड़ों के अनुसार दुनिया भर में हर साल सौ अरब से भी ज़्यादा केले खाए जाते हैं। लेकिन आपके मन में सवाल आ सकता है कि आखिर इसमें क्या खास है? कोई ना कोई फल तो लोकप्रिय होगा ही। हाँ भाई, देखो, बात तो बिल्कुल सही है। लेकिन केले के मामले में ये बात इसलिए खास है क्योंकि केले की उपज दुनिया के बहुत कम हिस्सों में की जाती है और बावजूद इसके दुनिया भर के लोग का पसंदीदा फल बन चुका है। लेकिन आखिर कैसे? आखिर कैसे केले का उत्पादन शुरू हुआ? कैसे इसे दूसरे देशों तक पहुँचाया गया? और आखिर क्यों केले का उपभोग बढ़ता जा रहा है? इतिहास से लेकर वर्तमान समय की पूरी कहानी को जानेंगे बॉस आज की वीडियो में डिटेल में। तो आइए शुरू करते हैं ये वीडियो। आपको बता दें, सबसे पहले पपुआ न्यू गिनी में स्थित एक पुरातात्विक स्थल कुकस्वाम के घाटी में वैज्ञानिकों को कुछ ऐसे अवशेष मिले जो केले के अस्तित्व की जानकारी देते हैं। अपनी इस खोज के बाद वैज्ञानिक इस निष्कर्ष पे पहुँचे कि आज से लगभग दस हज़ार साल पहले भी मानव इस फल से परिचित थे और हमने अपने हिस्ट्री ऑफ़ एग्रीकल्चर वाले इस वीडियो में बताया भी था कि केले की खेती के साक्ष्य सबसे पहले पपुआ न्यू गिनी से मिले थे। तो कृषि के इतिहास को जानने के लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आज से लगभग दस हज़ार साल पहले न्यू गिनी के लोग केले की जिस प्रजाति को अपने आहार का हिस्सा बनाते थे, उसे मूसा बंगसी के नाम से जाना जाता है। और मूसा बंगसी जंगली केलों की वो प्रजाति है जो आज भी मेनली ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के क्षेत्र में पाई जाती है। न्यू गिनी में उगाए जाने वाले ये केले प्रसारित होकर दक्षिण पूर्व एशिया के द्वीपों तक पहुँच गए। कुछ ही समय में केला इन लोगों का पसंदीदा फल बन गया और ये लोग अपने जहाजी यात्राओं के दौरान इसका सेवन किया करते थे, क्योंकि इसे ले जाना और रखना आसान था। साथ ही इससे भूख भी मिट जाती थी। जहाजी यात्राओं में इस्तेमाल किए जाने की वजह से ओशनिया के व्यापारिक मार्ग से फैलते हुए केला दक्षिण एशिया, भारत, चीन और पूर्वी अफ्रीका के देशों तक जा पहुँचा। प्राचीन भारत और चीन में तो केले के मौजूदगी के कई साक्ष्य मौजूद हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के कोट डिजी नामक स्थल पर केले के साक्ष्य पाए गए हैं। भारत में केले के आगमन के बारे में अनुमान लगाते हुए वैज्ञानिकों का कहना है कि आज से लगभग हज़ारों साल पहले ऑस्ट्रेलियाई व्यापारियों द्वारा भारत में केला लाया गया होगा। प्राचीन काल के इन साक्ष्यों के बाद मध्यकालीन समय में केले के मौजूदगी का ज़िक्र कई कहानियों, कविताओं और ग्रंथों में किया गया है। इस्लामिक धार्मिक ग्रंथों में मध्य एशिया और अरब के क्षेत्र में केले की मौजूदगी का ज़िक्र मिलता है। अरब देश के लोग फल के रूप में केले का खूब इस्तेमाल किया करते थे और आज भी इस्लामिक देशों में रमज़ान के महीने में केले का उपभोग काफ़ी बढ़ जाता है। और कमाल की बात तो यह है कि केले का अंग्रेज़ी शब्द बनाना वास्तव में अरब देश की ही then है दोस्तों। जी हाँ आज के दौर में केले का जो आकार होता है ना, वो एक हज़ार साल पहले के केले के आकार से काफ़ी अलग है। उस समय के केले आकार में काफ़ी छोटे होते थे, लगभग हमारी उंगली के आकार के, और अरबी भाषा में उंगली को बनान कहा जाता है। और यहीं से ये शब्द लोकप्रिय होकर अंग्रेज़ी का शब्द बनाना बना। शुरुआती केलों में तो बॉस बीज भी मौजूद हुआ करते थे, लेकिन म्यूसा एक्यूमेंटा और म्यूसा बैल्बिसियाना नामक दो अलग केलों की प्रजाति के क्रॉस सीडिंग की वजह से बिना बीज वाले केले की उत्पत्ति हुई। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में जब यूरोपीय देशों ने दूसरे देशों को उपनिवेश बनाना शुरू किया तो उस समय इन्होंने ब्राजील और पश्चिमी अफ्रीका के देशों में केले की फ़सल को उगाना शुरू किया। लगभग अठारहवीं सदी तक केले को व्यक्तिगत हित में इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अठारहवीं सदी के बाद केले को व्यवसायिक रूप दिया गया और व्यापार के दृष्टिकोण से केले का उत्पादन शुरू हो गया। 1880 के दशक में उत्तरी अमेरिका में होने वाले गृह युद्ध के दौरान केले की मांग काफ़ी बढ़ गई और मांग बढ़ने की उस स्थिति में केले को काफ़ी महँगी कीमत में बेचा गया। इस गृह युद्ध के बाद केले की लोकप्रियता काफ़ी बढ़ गई। केले की मांग को देखते हुए म्यूटेट करके ज़्यादा स्वादिष्ट और मीठा बनाया गया। 19वीं सदी तक कैवेंडिश नामक केले की लोकप्रिय प्रजाति 1950 तक ग्रॉस मिशेल में बदल चुकी थी, लेकिन पैनामा डिसीज की वजह से केले की इस प्रजाति के उत्पादन को गहरा प्रभाव पड़ा और आज वर्ल्ड मार्केट में कैवेंडिश का भाई बोलबाला है। विश्व बाज़ार में केले की मांग को देखते हुए छोटे किसानों से लेकर बड़े व्यापारियों ने केले की व्यापार पर फोकस किया और काफ़ी बड़े स्तर पर उत्पादन शुरू किया। बीसवीं शताब्दी में मार्केट में धूम मचाने वाला ये फल आज भी फल के रूप में लोगों की पहली पसंद है। वैश्वीकरण के इस दौर में केले को दुनिया भर के देशों द्वारा आयात और निर्यात किया जाता है। केले को लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए इसे 13.5 से 15 डिग्री सेल्सियस के तापमान में रखा जाता है, क्योंकि कम या ज़्यादा तापमान में रखने के बाद केले के रंग और स्वाद दोनों में अंतर आ जाता है। आधुनिक समय के सुपरमार्केट्स में भी केला आपको आसानी से मिल जाएगा, जिन्हें एक निश्चित तापमान में रखा जाता है। पीले रंग के पके हुए केले को फल के रूप में इस्तेमाल किए जाने के अलावा हरे रंग के कच्चे केले को सब्ज़ी के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, क्या आपने कभी खाया है? बताइएगा। वेल, केले का बाज़ार कितनी तेज़ी से फैल रहा है इसका अनुमान इसी बात से लगाया जा सकता है कि साल 2013 में जहाँ 20 मिलियन टन केलों का निर्यात किया जाता था, वहीं साल 2021 में 170 मिलियन टन से भी ज़्यादा केलों का निर्यात किया गया था और ये नंबर लगातार बढ़ता जा रहा है। केले की इतनी मांग होने की सबसे बड़ी वजह यह है कि केला बहुत ही हेल्दी फ्रूट है, जिसमें 75 परसेंट पानी है और 23 परसेंट कार्बोहाइड्रेट, 1 परसेंट प्रोटीन और ना के बराबर बॉस फैट मौजूद होता है। इन विशेष गुणों के साथ केले के मिठास की कोई तुलना नहीं है। भारत जैसे सांस्कृतिक देश में केले के फल के अलावा केले के पूरे पेड़ को अलग अलग कामों में इस्तेमाल किया जाता था, जैसे केले के पत्ते को प्लेट के रूप में और केले के फूल को सब्ज़ी के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल की इस पूरी यात्रा के दौरान केले को Panama disease, black sigatoka, banana bunchy top virus और बनाना बैक्टीरियल विल्ट जैसी कई तरह के संक्रमण का भी सामना करना पड़ा है। लेकिन दोस्तों, इन संक्रमणकारी स्थितियों से परे आज एक फल के रूप में केले ने अपनी एक अलग पहचान बना रखी है। वेल भाई लोग, आज की इस वीडियो में हमने केले के इतिहास के बारे में डिटेल में जाना। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से वीडियो पर केला आई मीन अंगूठा लगा के लाइक करो और शेयर करो और संग में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियोस आपसे मिस ना हो। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care, thank you so much for watching this video.